मैं अपनी मानाल नफरत कर दे सी, साम केंदे सान की मेरी मां कल मुही है, मेरा नाम सिम्रन है ते मेरे पिता जी दा धिहांत मेरे पैदा होन तो पहला ही हो गया सी, मेरी मां मैंनू छट के चली गई सी, मेरे मामा जी ने ही मैंनू पाल पलोस के वड़ा किता, आज मेरे व्यादा देन है मैं दुलहन दे रूप वेच त्यार बैठी सी उदो ही मेरे मामा जी मेरे कोड़ आये ते कैन लगे एक औरत तेनों मिलना आई है जदो मेरे मामा जी ने मेनों दस्या कि ए तेरी मा है ता मैं उस औरत नों मिलन तो साफ इंकार कर देता क्योंकि मैं अपने व्यावाले द एक बाद चलन और तनों नहीं मिलना चौन दी सी मेरे मामा जी ने मेनों शांत किता ते फिर मेरे मामा जी ने मेरी मान दी अजेही सचाई दसी जसनों सौन के मेरे होश उड़ गई सिमरन बेटा त्यार हो गई बस थोड़ी देर वेच ब्राद पहुंचन वड़ी ही है जग जी सेंग ने अपनी पांजे सिमरन नों किहा हान जी मामा जी बस दपटा सेट करना बाकी है मामी जी समान वेच सेफटी बेन रखना पौल लगे सी इसले दूसरे गमरे विचो लैन गए हन सिमरन ने उट्तर देता बेटा जी बुरा ना मनने था एक गाल गयाने सी जग जी सेंग ने एक और जी संकोच कारदे होई किहा हान जी दसो मामा जी अजे ही केड़ी गाल है जो तुसी चैजिक रहे हूँ सिमरन ते नों किसे नाल मिलवाना है जग जी सेंग ने किहा हान जी दसो कौन है ओ सिमरन ने बहुत ही उच्षाहिद होके पुछा पुत्तर तू खोद ही देख लै केंदे होई जग जी सेंग ने किसे नों कमरे वेच ओन ले किहा आजाओ तुसी अंदर आजाओ एक अधखड उमर दी ओर्त कमरे वेच दाखल होई उस ओर्त नों देख के हरानी नाल सिमरन ने पुछया मामा जी ए कौन ने ए तेरी मा है बेटा जग जी सेंग ने जवाब दिता ए साब सौन के सिमरन पढ़क गई ते बोली ए मेरी मा है एस नों पुछो कि एस ने कदे मा होंदा कोई फार्जन बाया है ए ता मैननू दोध पिंदी बच्ची नों एकला चाड के चली गई सी न तुसी ते मामी जी ने ही मैननू पाल के वड़ा किता तुसी ते मामी जी मेरे मुम्मी पापा हो अजेही औरत मेरी मा नहीं हो सकती, जो याशी लई अपने छोटी जही बेटी नूँ छाड़ के चली जावे एस तरह न कहा बेटा, एक बार मेरी गल सुन ले, सिम्रन ने कहा मैं होन कोज नहीं सुनना तुसी एत्थों इसे वक्त चले जाओ फिर उस औरत ने सिम्रन नू कहा, तू ठीक कहा रही है पुत्तर, मेरा एत्थों जाना ही ठीक है ते ओ उस समय रुंदे होई चली गई इस आप देखे जग जी सेंग तो चौपना रहा गया, ओ सिम्रन नू कैन लगगे इस तरह ना कहा बेटा, इनी पत्थर ना बन, आखरो तेरी मा है एक वारस दे गल सौनला मामा जी, तुसी ता एना दी सारी सच्चाई जान दे होई भी अजहिया गलना कार रही हूं सिम्रन ने हरा नी नाल केहा, बेटा, उना बरे जो कुछ मेंनू पता है, वो मेंनू ही पता है अजह कुछ दिन पहला ही, एक आश्रम वेच मिली सी मैंने नू पहचान लेया, ते कहा की पैन, मैं तो हाड़ा जगजीत, तो हाड़ा छोटा प्रा पर उसने पहचानन तो इनकार कर दिता फिर मैं उना नू किहा की पैने तेरी बेटी दा व्या है, अशिर्वा देन नहीं आएंगी ता उसने मिनू किहा जगजीत मिनू माफ कर दे मेरे वरगी कलैने नू तेनू प्राकेंदा भी हक नहीं है, मैं ता माफी दे भी काबल नहीं है पर जो मैं किता, ओ मेरी मजबूरी सी, मैं बे सहारा ते एकल्ले सी, मैं तो हाड़े साब दी जंदगी वेच वापस नहीं आउना चौन दी, मेरे तो दूर रहो नई पैने, तेनू उसनू अशिर्वा देन ले आउना ही पैना उसने फिर किया, नई जगजीद, मैं अब वित्तर हो चुकी है, ते समाजने भी मैंनो नकार दिता है, ते मैं उसनू अशिर्वा देन ले कि में आ सकती है तब मैं पैननू किहा कि पैने मैंनू पता है कि ये समाज ने तेनू चरित्तर हीन, कलमूही, कलंकन ते पता ने की की किहा पर मैंनू पता है कि मेरी पैन कदे भी अजही नहीं हो सकती आज मैं तेरी बारे सब कुछ सौनना है उदो मैं बहुत छोटा सी, मैं तेरे लिए कोजनी कार सक्या पर होण मैं तेन्नू तेरा गवाच्या होया सन्मान वापस दवाके रहांगा तुँ आज तक मेरी गटते जिन्यावी रखडियां बनिया हन मैंनू उना सब दी सौं है ता जाके ओ मैंनू उस आश्रम वेच लेगे जित्थे ओ रेंदी सी ओथे ओ छोटे मोटे कामकार दिन्दी सी जैसनाल उसनो दो टाइम दा खाणा ते रेंलेई छाते नसीब होई सी ओथे जाके जदो मैं उस दी हड़ बित्ती सुनी ता मेरे पैरांथलों जुमीन निकल गई पर मामा जी की ओ साब चूट है जो लोका ने मम्मी बारे के हासी सिम्रण ने पुछया हाँ पुत्तर ओ सारी यां गला पूरी तरह सही नहीं हान जगजीत ने के हा ता की तुसी मैंनो मेरी मान दी पूरी सचाई दसोंगे सिम्रण ने एक तरले जहिनाल के हा तु सच्ची जानना चौनी है जगजीत सेंग ने सिम्रण नो पुछया हाँ जी मामा जी मैं एक एक गल एक एक साच जानना चौनी हा सिम्रण ने के हा जगजी सेंग ने किहा ता फिर सोन अपनी माँ दी सच्चाई फिर उसने उसने उसनी माँ दी कहाणी दसनी शुरू किती गल उना दिना दी है जदो में दास सालदा सी पैन ने उदो अपने सोल में सालवेच पैर रख्या सी पैन मेरे ताया जी दी बेटी है पैन दी माँ उसन कि पैन नू आठमी वेच्छी अपनी पड़ाई छड़नी पई पैन पड़न वेच इनी हुश्यार सी कि जे कर उसनू अग्गे पड़न दा मौका मिलदा ताउ हो डॉक्टर जा इंजीनियर बांग साक दी सी औस दी मत्रेई मा किसे कार्ण करके मा ना बांग सकी जाद उस दी अपना कोई बच्चा ना होया तो उसने सारी पड़ास पैन ते ही कड़नी ते कैना एह ही मनहूस है एसलाई ही मेरे नाल अजिया हो रहा है ओ हमेशा बिना सेर पैर्दियां गल्ला कर दी रहन दी ताया जी ते मेरे पिता जी दे कारदा बटवारा हो चुक्या सी दादा जी पराणे पश्तैनी बहुत वड़ी हवेली सी एसले जगा दी कोई कमी ने सी हवेली दे दो हिस्से हों दे बावजूद भी दोना प्रवारानों बहुत वड़ी वड़ी हिस्से मिले हवेली दे पिछे एक बगिच्चा ते पशुवाली वाड़ा सी जित्थे दो छोटियां कोठडियां बढिया सी ओथे तूड़ी लकड़ा ते पाथियां रख्यां जान दिया सान दोना हे खरानों वड़ी वड़ी वेड़े मल गे ते छात वी मेरे मम्मी ते ताई जी दे वेच बेलकुल वी बोल चाल नहीं सी ताई जी दस बाब बौत ही खरा सी उन्ना दी किसे गलत विहार कर दे ता मेरी मातों देख्या नहीं सी जान दा एसलिए जदों ओ ताई जी नू कुछ केंदे ताई जी जवाब दिन दे कि तो छोटी यां ते मैं देरी जठानी यां तुमेनू ज़ादा ग्यान न दिया कर मत्ता न दिया कर ए गल्ला मानों भी चंगिया नहीं सी लग दियां जिनना चर दादी जी रहे उनना चर ताई जी दा विहार पैन नाल उनना खराब नहीं सी पर दादी जी जान तो बात ता जिवे उनना ते चंडी सवार हो गई हुए ना ओ के से छोटे दी गल सौन दे ते ना ही बड्यादा मान रख दे पैन दी पड़ाई ब किनारे बनी होई दिवार दे सहारे नाल बैठी कुछ पड़ रही सी तो उसने वेख्या कि छात दे एक कटी होई पतांग आखे डिगी उसने ओठके दर दर वेख्या ते सोचिया कि पता ने ए पतांग कित्रों अड़ की आई है फिर उसने छात तो थल्ले देख्या ता एक बड़ा लड़का एक छोटे जहें बच्चे नाल खड़ा सी छोटे बच्चे नू तो हो पहचान दी सी पर बड़े मुंडे नू असने पहली बार वेख्या सी ओ छोटा बच्चा नाल वाली गवंडरन पा बिदा मुंडा सी पर उसने नाल खड़ा बड़ा मुंडा कौन सी उदों ही उस लड़के ने कहा माफ करना तो हड़ी छाते साधी पतांग काट के डिगी है प्लीज वापस कार देओ पैन ने पतांग चक्की ते छात तो थल्ले उस लड़के वाल सेट दिती उस मुंडे ने पैन दा तानवाद किता पर उस देन तो बाद रोज ही पतांग काट के छाते डिगंदा सलसला शिरू हो गया ता एक देन उस वड़े मुंडे नूँ पैन ने पुछिया कि तुसी कौन हो ते रोज रोज तो हड़ी पतांग साधे करे ही आके क्यों डेग दी है मैं साम समझ दी हा ओ मुंडे बुल्लिया जी जो तुसी समझ रहे हो जी हा कोज भी नहीं ता पैन ने केहा बहुत बात मीजो तुसी ता मुंडे ने जवाब देता जी वैसे ता नहीं या पर ज़दों दा तो हाननू देख्या है ता हो गया हा फिर पैन चली गई ते होणों मुंडा करदी छातते आके किताब पढ़दे होई पैन नू देखन लई पहुंच जान्दा पैन भी कदे कदे किताब पढ़दे होई उस वल चाती मार लेंदी ता ओ हस पैन दा ता पैन फेर छेती-छेती कताब दे पिछे अपना चिराल लखो लेंदी अस मुंडे ने पैन दे चाचे दे मुंडे यानि के मेरे नाल दोस्ती कर लें सी हड मैं पैन नाल ऐस मुंडे बारे गल्ना करनिया शुरू कर देती हा तब पैननों उदो पता लगया कि ओ मुंडा गवांडन पाबीदा प्रा है औस दा नाम आमन है जो वकालत दी पड़ाई कार रहा है ओ उमर वेच पैन तों काट तो काट पांच साल वड़ा होएगा अबनने हौली हौली अपनिया गलना ते शरारता नाल पैन दा देल जितना शुरू कार देता पैनने शुरू शुरू वेच असनों ता बहुती तवज्जों नहीं दित्ती पर बाद वेच ओवी अमन दे मोजाल वेच फसान लगई करदी भी की ओ एस दुनिया वेच आपने आपनों एकला समझ दी सी हौन ता कि ते दोस्त मिलेया सी जो काट तो काट अस दे चेरे ते एक मुस्कराहट ता लेयोंदा सी सालला तो मद्रेई मांदे ताने सौन सौन के अस दा मन परया पया सी पर अमन अस दी जंदगी वेच त्रेल दियां बुन्दा मांगाया ते असने पैन दे माननों प्यांदे ता हौन पैन दे कठोर सुभा वेच थोड़ी नर्मी आगे सी दोनों छाते जानदे ते अपने मांदियां गल्लां चिठियां वेच लेखके एक दूसरे पहुचा आदे कदे कदे दोनों बुगीचे वेच बनी कोठडी वेच भी मेल लेंदे सी दोनों एक दूजेनू होन दिलों जाननाल चौन लगगे सी पैन होन अमन तों एक पाल लई वी दूर होनदा नहीं सोच सकती सी अमन वी पैन नल व्या करना चौनदा सी ओ असनू कहिनदा सी कि वकालत दी पड़ाई पूरे होनदे ही मैं बहुत तूम तामनाल तेरी नल व्या करूंगा होन दुनिया दी कोई भी ताकत में नू तेरे तों अलाग नहीं कार सकती फेरों कहिनदा कि साड़ी जोडी ता उपर वाले ने बनाई है मैं तेरे बिना अधू राहा अजैया गल्ला सौन के पैन शर्मा जान दी दुन्ना दा प्यार इसे तरां प्रवान चाड़ रहा सी पर केंदे हन इश्क ते मुष्क लुको यानी लुक दे एक देन पैन दी मत्रेई मा शाम नू बगीचे दी कोठडी विचों पाथियां लेन गई ते देख्या कि कोठडी दा गेट पूरी तरां बांध नई सी बस नाल ही लगगा होया सी अस दी मत्रेई मा ने जिमें ही कोठडी दा गेट खुलेया तो असने देख्या कि अमन पैन दी गोध वेच सेर राख के प्या सी ते पैन अस दे बाला मेंच उंगलां फेर रही सी जदो अस दी मा ने ए सब देख्या ता ओग गुसे वेच उबलन लगी असने अमन नो पुछ्या कौण आ तूं ते इथे की कार रहे आई ते ए की खीचडी बन रही है होन अमन दे होशवा सोट गे ओ डर्दे मारे कौज भी बोलना सक्या ते असनो बचौन ली पैन बोली मम्मी ए नाल वाली पाबीदा प्रा है मैं तेनो पुछ्या फिर तूं क्यों मेरे सवाल दा जवाब दे रही है तू बशार मामा गे थे क्यों खड़ा जानदा गयो नी असनी मम्मी गुस्से वेच बोली अमाने सब सुन के चला गया पैन असनो जानदेनो देख दी रही कोठडी दे एक कोनने वेच लकडियां दा टेर पे आसी असनी माने उथों एक लकड चुकी ते पैननो मारना शुरू कर देता पैनने वी अपना कोई बचाने किता ते चौप चाप मार खांदी रही जदो असनी मित्रेई मा मारदे मारदे ठक गई ता उसने खोद ही मारना बंद कर देता ते उसने पैननो अस कोठडी वेच बंद करके बारो जिंद्रा लगा दिता दिपैर तो शाम हो गई ते पैन पुखी प्यासी ओमें ही कोठडी वेच पई रही उदर अमन ने परेशान होके मेननो कया दित्ता सी कि तेरी पैन पुखी प्यासी कोठडी वेच बंद है तो अपनी मानू के अस दी मदद कर मेननो जदो पता चल लेया ता मैं फोरन अपनी मानू आके दस्या मेरी मातों एस आप देख्या न गया ते असने अपनी जठाणी नू किहा कि उपैन नू बाहर काड़ देवे पर उग उस से वेच बोली आई वड़ी सफार्ष करन वड़ी पता विया अज मैं असनो एक मुंडे नाल रंगे हत्ती फड़ेया अज आण देव ऐस दे प्याओनू जो ऐस दी बहुत तर्फदारी करदा असनो असनो असनी तीदियां सारीयां कर्तूतां दस्योंगी क्यो की की करदी फ़र दिया पैंदी गलती देखके मेरी मावी चुप हो गई अस देन तो बाद असनी मत्रेई माने असनो करवेची कैद कर लिया ते जल्दी जल्दी वेची पैंदा व्यावी तै कर दिता जदो अमन नो ऐस खबरदा पता लगया ता ओ तडफ उठिया असने एक चिठी लखके मेरे हथ पे जी कि ओ एक वार असनो मिलना चौनदा है रात नो बगीचे वेच पैंद जदो अमन नो मिलन गई तो असने रोंदे होए असनो गलना लालेा ते बोलेा कि ए व्याव ना कर मना कर दे मेरा इंतजार कर बस थोड़े दिन होर पड़ाई पूरे हुन्दे ही मैं ते नो व्या के लेज मागा फिर पैंद ने वी अपनी मजबूरी दस दे होए असनो किहा कि मैं कोज नहीं कर सकदी अमन होण मेरी वास्विच कोज भी नहीं रहा मेरा ते तेरा साथ बस इना ही सी मैं होण अपने माबापनों तोखा नी दे सकती फिर पैंद उथो चली गई ते अमन उथे गुड़्यां पार बैठके बहुत रोया कोज दिना बाद पैंदा व्या हो गया ते उसदी डोली समे अमन बहुत रोया सी जदो पैंद सोर्यां तो दुबारा अपने पेके आई तो असनों पता लगा कि उसदी व्यादे दो दिन बाद ही अमन ने अपने पैंद जाके नहर वेच शाल मारके आतम हत्या कर लई सी एस अनके ओ बहुत रोयी सी मान ही मान उसने अमन तो माफी मंगी रो तो के फिर दुबारा अपने सोरे कार चली गई होन सोरे कार असना मन लगगन लगा सी क्योंकि असने पती दा सबाब बहुत ही चंगा सी ओ काफी खोश मिजाज ते मिलन सार सी ओ पैंदा भी बहुत ख्याल रख़दा सी ओसदे माबाप नहीं सान इस करके ओ अपनी वड़ी पैंदाल असने कार वेच रह रहा सी ओसदे पैंदे कोई संतान नहीं सी ता करके ओ असनों अपने बच्चान दी तरह सामझी दी सी पैंदा कारवाला एक ड्राइवर सी ते एन्नी को आमदन हो जान दी सी कि ओ पैंदनों खोश राख साकता सी इसे तरह तैन साल लंगए पर पैंदे कोई बच्चाना होया होन असदी नडानों भी ये लगण लगगा सी कि किते ओस वांग ओवी निर संतान ना रह जवे पर कोश दिना वाद राब ने पैंदी सोन लई खाबर मिली कि पैंद मा बानवाली है एस गालनों तैन में ही नहीं लंगे सान कि एक देन असदे कारवाले दा एक्सिडेंट हो गया काफी सवारियां जखमी हो गई है सान ते मारनवाले मेंच बास दा ड्राइवर ते कंडक्टर भी शामल सान एक खाबर सोन दे ही पैंद सोन हो गई ते असदे दुखादा पहाय टोट पया ओ अपने कारवाले दी लाश नाल लागके चीका मार मार के बहुत रोई पर होन रोन नाल की होन वाला सी रोन नाल कोई मरन वाला वापसता नहीं आ जन्दा पैंड रोन दी रही ते असदे कारवाले दा आंतम संसकार कार दिता गया होन पैंड नू लगगन लगगा सी कि शायदो दोख चलनले ही पैदा होई है इसे त्रापती दी मौत दा दोख चाल दे होई पैंड ने कोज महिनया बाद एक कुडी नू जनम दिता ते प्यार नाल असदा नाम सिम्रन रख्या पर अजे भी पैंड दे दुखा दे लड़ी नई सी तुटी असनू पता सी कि असदा नंदूया चंगे चरित्तर वाला आदमी नहीं है पर असनू ए ने सी पता कि ओ असनू भी माडी नजर नाल देखदा है एक दन दुपैर दे समे पैंड का रवेच एकल्डी सी ओस इम्रन नू सुवा के दुपैर दा खाना बणाओन जाही रई सी असदी नंद बजार गई हुई सी ते असदा नंदूया आया ओ इसे ही ता मौके दी तलाश वेच सी असने पैंड नू इकल्डी बेखके कारदा दर्वाजा बंद कर लेया ते असनू अपनी हवसदा शिकार बणाओन दी कोशिश कीती पैंड ने किसे न किसे तरा अपने आपनो बचा लेया पर ओ अपना वार खाली जन्दा देखके अग बबूला होके बूलेया आज जाहे जो हो जावे मैं तेनू नी छटड़ांगा आज मैं देखदा हां कि तेनू कौन बचाओदा है इस अण के पैंड मेंता दरलेकडन लगी अपने एज़दी पीख मंगन लगी पर हो राक्षस कित्थे मननण माला सी इनने वेचे छोटी बच्ची सिम्रन जाग गई ते जोर जोर दी रोन लगी ता गवाण वेचे रेंड़ वाली ये कौर्त ने अपने करों ही अवाज दित्ती क्यों कुड़ी नू इननर वा रहे हूँ गवांडण ये वाज सौण के पैन नू थोड़ा हौसला मिलिया उसने नन्दोईय नू कहा कि जे तु कोई जेही हरकत किती था मैं सारे अनू चीक चीक के बलाल मांगी ओ गम बोलिया जे हैमत है था चीक के वखा पैन ने कहा मैं साच कह रही है मैं कोई लिहाज नहीं करना पर ओ फिर भी नहीं मन्या मजबूर हो के पैन ने चीकन शुरू कर दता रोला रप्पा सोण के पीड एकठी हो गई ता उसने नन्दोईय ने दा खेड़िया उसने सारे अनू ए दस्या कि ए मेरे गले पैगे सी की करे विचारी जवान खूना जवानी संबाली नहीं जा रही जवानी दे जोश्वेच ऐसने ए भी नहीं देख्या कि मैं ऐस दे पिता समान हा कैन लगी चीक चे हाड़ा पादमागी मैं बहुत समझाया कि अजेईया हारकता चंगे करा दिया कुडियानू शोबानी दिन दिया पर ए किते मननवाली सी बस मैं नुचिमबड़ गी मैं मना किता ता रोलापा के सारे नू एकठे कार लिया कुलैने कुलचनी किसे था दी जा किते जाके चपनी वेच नकडबो के मरजा तेरे तांदी अग ठंडी हो जावेगी ए सब सौनके पैन दांग रह गई ते सारे नू कैन लगई कि ए आदमी चूठ बोल रहा है मैं जेहा कुज नहीं किता उसे समय उस दी नंद भी आ गई ए सारा तमाशा देखके ओवी टाकां ते हाथ तरके बोली तुसी सारे जाओ मैं समाल लवांगी अपनी नंद नू देखके पैनने के हाँ मेरा कोई दोश नहीं है दोशीता सीता भी नहीं सी फिर भी अगनी प्रिख्या उसे नहीं दित्ती सी मैं नू पता है कि तू अजिहा कुज नहीं किता होवेगा पर तू एक योँ पॉल रहियां कि ए समाज मर्दा दा बनाया होया है जो ओ चौन गे ओही होवेगा और समय असदी नंद ए कहके चौप हो गई पर रात नू असने पैननू किहा कि मैं तेनू कदो तक बचा के रखांगी तू ऐस तरह कार बच्चे नू मेरे को छटके शेहर चली जा मैं सब संबाल लवांगी ते रातो रात पैन दी नंद ने उसनू कच पैसे दे के शेहर वाली बास्ते बठा दिता एदर उसने नंद विये नू पैन नू बदनाम करनदा मुक्का मिल गया उसने सब नू ए किहा कि ओ किसे दिन आल पाज गई है साधी खान दान दा ना बदनाम कर दिता है उसने पैन दे पिताजी नू फोन करके किहा कि बच्ची नू ले जान असी उसनू नहीं रखांगे इस तरह बच्ची दे नाना सिम्रन नू ले आई मा ने भी पालन तों मना कर दिता पर मेरी मा छोटी जी बच्ची नू ना चाड़ सकी उसने उसने जुम्मेवारी ले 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 ओधर शहर वेच जदो तक पैन कोल पैसे सी ता उँ जिंदगी बसर कार रही सी पर पैसे खतम होंदे बाद ओ पुखी मरन लगी इसे तरह एक देन पुखी प्यासी ओ सड़क खनारे जा रही सी ते चकर खाके देख पई सड़क दे खनारे एक छोटी जे चौपडी वेच लहार अपना कम कर रहा सी पैन नो बिहोश होई देख्या ता उस दे मूँते पाणी छड़किया पैन थोड़ा होश वेच आई ता उसने पुख्या कि पैने तू कौन है कित्थों आई है तेरे नाल कौन है ता पैन ने अपनी सारी राम कहाणी उस लोहार नो सुना देती ता उस लोहार ने कहा कि पैने तू इत्थे रह सक दिया मेरा हाथ बटा दिया कर जो रुख्य सुख्य बढेंगी वो तू भी खाल लया करी उस दे पैन बन के रहन लगी पर एक दैन पिंडो को यी आदमी शहर आया तो उसने पैन नो उस लोहार दे नाल देख लिया ते उसने सारे पेंड़ वेचे क्या देता क्यों किसे लोहार दे नाल मुँ काला करदी फर दिया उसने नंडोया सही कहिंदा सी क्यों अवारा है इस तरह उसने नंडोया सही साबत हो गया ते पैन बाद चलन साबत हो गई कोच दिना बाद ओल हार वी किसे बिमारी कारण चल वसया ते एक वार फेर पैन कली हो गई फेर ओ एक अनाथ आश्रम वेच अनाथ बच्चेयां दा सहारा बणके उनादी सेवा कारण लगई एस दे बदले वेच ओ सेर्फ दो वाक्त दा खाणा लेंदे सी औस नो रैन लई वी उत्थे ही जगा मेल गई सी पर जदो अस दा शरीर कमजोर हों लगा ता हो बेर दा अश्रम चली गई फिर जदो मेरा व्या होया ता असी दोनों पती पतनी ने सिम्रनों माँ बाप दी तरह संबाल लेया मैंनू ता पैन दी पूरी सचाई भी पता नहीं सी मैंनू ता बस ओही पता सी जो समाज ने मैंनू दस्या सी मैं सिम्रन तैन्नों भी ओही दस्या पर जदो मैं पैननों मिलेया ता उसने सारी सचाई मेंनों दसी एसी पुत्तर तेरी माँ दी कहाणी ऐसले सिम्रन बेटा उसनों माफ कर दे उस अपा गन्ने था पता नी किन्या ही तकलीफां चलिया हन तू आज उसनों गले लगा के उसने सारे दोख कट दे जगजीत सेंग ने कहा एस सब सण के सिम्रन रोन लगी मामा जी मैंनों ममी को ले चलो जगजीत सेंग सिम्रन नों अस दी मा को ले गया अस दी मा बाहर एक वड़े सारे द्रक्त थले बैठके रो रही सी सिम्रन पज़ के जाके अपनी माँ दे गाल लाग गई ते बुली ममी मेनू माफ कर देओ औस दी माँ भी रोंदी हुई केंदी कि मैं बेक सूर हांती ये सिम्रन ने किया जान दी हां ममी दोने मामातियां एक दुझे दे गाला के किन्नी देर ता करोंदिया रहिया फिर जग जी सेंग दोनों मामातियानूं अंदर लेके आए ते सिम्रन ने आपनी मम्मी नूं एक बहुत सुंदर सूट पैननल लई दिता ते अपनी मानूं चंगी तरह त्यार किता जग जी सेंग ने व्या दियां सारी यां रस्मा औस दी मादे हत्थों ही करवाईया बहुत तो उम्ताम नल व्या हो गया ते सिम्रन अपने कार चली गई व्या संपन होन तो बाद जग जी सेंग ने कहा कि पैने होन ताया जी ते ताई जी नहीं रहे ताया जीदा कार, जमीन, सब कुछ तेरा हीता है ना, सब कुछ हुन्दे हुए भी तु ऐस तरा जंदगी गुजार रही है बस होन होर नहीं, अपना कार, जमीन, जयदाद होन तु ख़द संबाल, मैं बौत देर तक संबाल लेया सिम्रन दी माधिया अख़्ा मेच प्रादी गाल सोन के हंजू आ गई, ते वो अपने कारवापस आ गई, ते असनी अपने सारी जयदाद संबाल ले, सारी जंदगी दोख चलन दे बाद, होन अस दी जंदगी वेट, खुशिया आई या सान सिम्रन रोज फोन करके अपनी माधा हाल चाल पॉश्ट दी सी, जदो समा मेलदा, वो अपनी माधा को रहन ले आ जान दी सी सो तुसी दसे ओ, अब कहाणी बारे अपने विचार, कमेंट बाक्स वेच लेके, केवें दी लगी कहाणी, चंगी लगी, लाइक करेओ, दोस्ताना शेर करेओ, ते चैनल नों वी जरूर सब्सक्राइब करेओ, बाकी दियां कहाणीयां भी सण दे रहो, उमीद है, पसान द करेओट लाओें जरूर अवेके, के बाक्स वेच लाओें दो करे दो पराणके से ज वेचे हो दूरूरुआ कहा घाना इसक्ताना थ Allahолет carrier रादा हमेगें नों तू तूपके लिए राऊमाना कार म।aं दे जियां है, चैनल बाकियों, प्सक्ताना हो प्राणके याल प्लके, स